हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका krishi kranti के इस YouTube channel पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक नई जॉब वैकेंसी के बारे में। मध्य प्रदेश में ये वैकेंसीज आई हुई है। वैकेंसीज देखें तो वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारी और वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी, पहली ये वैकेंसी हो गई। फिर दूसरी वैकेंसी आपकी ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी एवं ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी। तो ये आपकी दो वैकेंसीज हो गई। तो यहाँ पे इसका नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है ESB official website पे। इतनी भी जानकारी आपको पता होनी चाहिए, सभी इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, तो अंत तक इस वीडियो में बने रहें। सबसे पहले हम देखते हैं कब से आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो 17 अप्रैल से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो जाएंगे और इसकी लास्ट डेट है 1 मई। 1 मई तक आप इसके एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। करेक्शन की डेट यहाँ पे बताई गई है, 17 से ही आप करेक्शन चालू कर सकते हैं और करेक्शन की लास्ट डेट है 6 मई। ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म अच्छे से भरेंगे तो करेक्शन की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पे हम देखिए एग्जामिनेशन का डेट कौन सा है, तो एग्जामिनेशन आपका 15 जुलाई को बताया गया है। 15 जुलाई से आपके एग्जामिनेशन शुरू हो जाएंगे। इसमें आपकी एक से ज्यादा शिफ्ट में एग्जामिनेशन पॉसिबल है। जितने भी एप्लीकेंट्स होंगे उसके हिसाब से आपको डेट 15 के अलावा 15-16 भी हो सकता है, लेकिन आपका एक डेट तो कंफर्म है जो कि 15 जुलाई 2023 है। अब यहाँ पे हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म की फीस कितनी है, तो फॉर्म की फीस जनरल अभ्यर्थियों के लिए 500 रुपए है। इसके अलावा सभी कैंडिडेट्स के लिए 250 रुपए फॉर्म की फीस रखी गई है। तो यहाँ पे हम देखें ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी, इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, तो इसकी एलिजिबिलिटी है आपकी BSc AG या फिर BSc horti. Minimum आपका जो वेतनमान आपका 25,300 से लेके 80,500 बताया गया है। टोटल यहाँ पे वैकेंसीज 1852 है। अगर आप देखिए जनरल में, तो जनरल में टोटल 500 वैकेंसीज हैं। EWS में देखें तो आपकी 186 वैकेंसीज हैं, SC category में 298 वैकेंसी, ST category में 368 वैकेंसीज हैं और OBC में 500 वैकेंसीज बताई गई हैं। 13 वैकेंसीज आपकी लैब टेक्नीशियन में भी बताई गई। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे प्रक्षेत्र विस्तार अधिकारी, इसकी आपकी मिनिमम एलिजिबिलिटी है BSc AG या फिर बीटेक एग्रीकल्चर, BSc वानिकी या फिर उद्यानिकी। मतलब इसमें BSc AG के स्टूडेंट्स या फिर हॉर्टी के स्टूडेंट्स या फिर फॉरेस्ट्री, सभी स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं। बीटेक एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स भी एलिजिबल हैं। टोटल यहाँ पे 23 वैकेंसीज हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं हॉर्टिकल्चर में, तो ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी, मिनिमम आपकी एलिजिबिलिटी क्या है, BSc AG होनी चाहिए आपके पास या फिर हॉर्टी होनी चाहिए या फिर एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग भी आपने कर रखी है तो इसके अंदर आप एलिजिबल हैं। टोटल 52 पद है, 52 पद है, जिसमें आपके 12 जनरल के हैं, EWS के 5 पद हैं, 11 ST और 15 वैकेंसीज आपकी OBC की बताई गई हैं। भी CSET के आपके 100 नंबर के रहेंगे क्वेश्चन पेपर और इसके बाद 100 नंबर का आपका जिस पोस्ट में आप अप्लाई कर रहे हैं उसके हिसाब से सिलेबस से आपसे पूछा जाएगा। सिलेबस आपका बताया गया है। BSc AG में जो भी आपने सब्जेक्ट्स पढ़ रखे हैं सभी आपसे पूछे जाएंगे, सिलेबस में ऐसा इंडिकेट किया गया है। उसके अलावा एक्स्ट्रा आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा। CSET आपका एक्स्ट्रा 100 नंबर का वो तो सभी एग्जामिनेशन में इंक्लूडेड है ही। हम देखें एग्जामिनेशन में आपको कितना टाइम मिलेगा, तो 3 घंटे का आपको समय मिलता है। मैक्सिमम मार्क्स आपके 2 होते हैं, निगेटिव मार्किंग इसमें बिल्कुल नहीं होती है।
क्वेश्चन पेपर आपका इंग्लिश में भी रहता है और हिंदी में भी रहता है, दोनों ही माध्यम में रहता है। एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो MP में आपके टोटल 8 एग्जामिनेशन सेंटर बनाए गए हैं। आपका भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, सागर, सतना और रतलाम में एग्जामिनेशन होने वाले हैं। तो कहीं पे भी आप अपने एग्जामिनेशन दे सकते हैं अपने नजदीकी सेंटर्स में। वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी है, इसमें टोटल आपके 25 पद हैं, 25 पद हैं, जिसमें जनरल के 3 पद, EWS के 3 पद, ठीक है। इसके बाद आपकी अनुसूचित जाति के 4 पद, ST category के टोटल 6 पद, जो OBC वर्ग है उसके लिए 9 वैकेंसीज यहाँ पे दी गई। नेक्स्ट हम बात करते हैं एग्जामिनेशन में क्या क्या आपसे पूछा जाएगा। तो जैसा आपने RHO में देखा था, आपके एग्रीकल्चर के या फिर हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस थे वो 100 नंबर के अंदर आ गए। फिर बाकी आपके जो 100 नंबर हैं उसमें आपका सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी, गणित, आपकी रीजनिंग, ठीक है, इसके बाद आपका साइंस, जनरल साइंस और आपका कंप्यूटर नॉलेज, तो ये मिला के 100 नंबर का रहेगा। बाकी आपका एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर वाली वैकेंसी है तो उसके लिए हॉर्टिकल्चर आपका 100 नंबर के लिए कंसिडर किया जाएगा। हमारी वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारी है, इसमें टोटल 6 पद हैं और वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारी की जो बैकलॉग भर्ती है उसको भी ऐड कर लेंगे तो टोटल आपके 7 पद हो जाएंगे। तो इसमें आपके 3 पद हो गए अनरिजर्व के लिए, 2 पद हो गए SC के लिए और 1 पद आपका हो गया EWS के लिए। जो हमारी SHDO vacancy है, ये वैकेंसी हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के अंतर्गत आती है और इसका जो वेतनमान है 34,800 से लेके 1,14,800 तक बताया गया है। मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या आपकी होनी चाहिए, आपसे मांगी गई है उद्यानिकी में स्नातकोत्तर की उपाधि, मतलब आपने MSc horticulture कर रखी है तभी आप इसके अंदर एलिजिबल हैं। MSc horticulture इसमें अनिवार्य है। BSc आपने चाहे एग्रीकल्चर से करी हो या फिर हॉर्टिकल्चर से करी हो, लेकिन आपकी जो मास्टर की क्वालिफिकेशन है उसमें हॉर्टिकल्चर अनिवार्य किया गया है। हमारा जो SADO है, सीनियर एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर, तो इसकी वैकेंसीज बहुत कम है, नाम मात्र की केवल 6 वैकेंसीज हैं, लेकिन इसकी एलिजिबिलिटी थोड़ा सा आसान है आपके लिए। ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने बीटेक इन एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग कर रखा है, ऐसे स्टूडेंट्स जो स्नातक हैं किसमें, बीटेक इन एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग, ये स्टूडेंट्स इसमें एलिजिबल हैं। इसके अलावा ऐसे स्टूडेंट्स जो MSc AG eligibility रखते हैं, MSc AG कर चुके हैं, वो यहाँ पे एलिजिबल हैं।
दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को शेयर करना जिससे उन्हें भी इस नोटिफिकेशन के बारे में पता चल जाए। इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड कोई भी आपके मन में डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल पे भी जुड़ना ना भूलें, इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो करके डायरेक्टली आपकी क्वेरीज पूछ सकते हैं। मिलता हूं मैं आपको किसी नए वीडियो में नए नोटिफिकेशन नए अपडेट के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें krishi kranti यूट्यूब चैनल। सचित आनंद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।